Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So MPSET 2023 examination की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी वीडियो आज मैं लेकर आई हूँ, जिसमें ऑफिशियल पब्लिक नोटिस आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसमें आपको पता चल जाएगा कि जो 27 अगस्त को examination होने वाला है उसके एडमिट कार्ड कब जारी होंगे। आप सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। यहाँ पर इसी ऑफिशियल नोटिस को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। कोई भी डाउट अगर आपको रहता है वो सब चीज़ें भी यहाँ पर हम सभी स्टूडेंट्स के साथ डिटेल में डिस्कशन आज करने वाले हैं। सो सेशन पर आगे जाने से पहले आपको बता देती हूँ कि एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए आपको Paper 1 पर ध्यान देना है। इसमें बहुत आसानी से आप लोग 75 प्लस स्कोर कर सकते हो एंड इसकी प्रिपरेशन के लिए कंप्लीट कोर्स हम लेकर आए हैं जो कि examination के लेवल के अकॉर्डिंग ही बनाया गया है। इसमें आपको फुल सिलेबस वीडियो lectures मिलेंगे इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में। स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स के साथ सारे कॉन्सेप्ट्स आपके यहाँ पर क्लियर करवाए जाते हैं। साथ ही आपको फुल सिलेबस नोट्स मिलते हैं पीडीएफ फॉर्मेट में। इन सभी नोट्स को आप आसानी से मोबाइल या लैपटॉप में डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट में से as it is questions exam में आते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलते हैं सॉल्यूशन के साथ and 2000 plus MCQ question bank आपके फाइनल रिवीजन में बहुत हेल्प करता है। अभी आपको पता है कि एग्जाम में बहुत कम टाइम बाकी है, सो अगर आप एग्जाम तक ये 2000 क्वेश्चंस को एक से दो बार पढ़ लेते हो तो आपको बहुत आसानी हो जाएगी एग्जाम में अच्छा स्कोर करने में। हर एक क्वेश्चन में यहाँ पर सॉल्यूशन के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी मैं शेयर करती हूँ ताकि आपके सारे कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाएं। सो गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके इस कोर्स को ज्वाइन कीजिए। इसके लिए सिर्फ एक ही बार फीस देनी है 2000 रुपए। फ्री वीडियोस के लिए Global Online ऐप को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आप कोर्स का नाम लिखोगे, उसके ओवरव्यू के बाद कंटेंट पर क्लिक करते ही यहाँ पर बहुत से फोल्डर्स हैं जहाँ पर आप देख सकते हो एग्जाम ओरिएंटेड मॉक टेस्ट है इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में। आपकी रिक्वेस्ट पे मेरे सेशंस हैं जिसमें अभी 100 प्लस वीडियोस ऐड हो चुकी हैं एंड हर एक यहाँ पर यूनिट वाइज फोल्डर्स आपको मिलेंगे जहाँ theory lectures, MCQ lectures, PDF notes और मॉक टेस्ट भी अवेलेबल हैं। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर जल्दी से कॉन्टैक्ट करके इन कोर्सेज को आप ज्वाइन कर लीजिए एंड फ्री डेमो वीडियोस भी अवेलेबल हैं जिनको ज़रूर आप लोग देख लीजिएगा। सो इसी के साथ हम आ चुके हैं मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी कि ये नोटिस आपको किधर मिलेगा। यहाँ पर व्हाट्स न्यू नाम से एक सेक्शन आपको दिखता है जहाँ पर ये एक पब्लिक नोटिस है। ये देखो, राज्य पात्रता परीक्षा 2022 की परीक्षा के विषय कोड के संबंध में सूचना। ओके, सो इस पे क्लिक करोगे आपके सामने किस तरह की स्क्रीन आ जाती है। यहाँ पर आप देखोगे एक तारीख को ये नोटिस जारी किया गया था। सो पहले तो एक चीज यहाँ पर पहले क्लियर कर दी गई है कि एग्जाम पोस्टपोन बिल्कुल भी नहीं होगा। फाइनल अभी है कि एग्जाम आपका 27 अगस्त को ही होने वाला है। अब यहाँ पर काफी स्टूडेंट्स मुझे पूछ रहे थे कि एग्जाम क्या आपका ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा। तो मैं आपको बता देती हूँ कि examination ऑफलाइन ही होगा। आपको ओएमआर शीट में ही अपना आंसर्स मार्क करने होंगे।
एंड examination में किसी भी तरह की नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी कि आपके पास कितने क्वेश्चंस होते हैं, 150 क्वेश्चंस होते हैं, तो सभी क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट कर सकते हो क्योंकि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। सो, कहीं पर तुक्के लगाने की जरूरत पड़े तो वो भी आप लगा सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज यहाँ पर ये है कि examination, अब आपको ये पता है कि पेपर वन एंड पेपर टू होते हैं। बच्चे पूछ रहे हैं कि दोनों पेपर क्या एक ही दिन होंगे? सो यस, दोनों पेपर एक ही दिन होंगे। ये देखो समय लिखा है, 12 बजे से 1 बजे तक आपका पेपर वन होगा और एक बजकर पांच मिनट से तीन बजकर पांच मिनट तक आपका पेपर टू होगा। इसके बीच में सिर्फ पांच मिनट का ब्रेक मिला है, उसमें आपको कहीं भी बाहर जाने नहीं दिया जाएगा। ओके, अंदर ही आपको रूम में ही रहना होगा, बस पांच मिनट का ब्रेक मिलेगा। एंड ओवरऑल ये थ्री आवर्स का आपका पेपर रहता है। ओके, इसके अलावा टेंशन नहीं लेनी है ज्यादा, बस examination के लिए आपका एडमिट कार्ड, अपना आधार कार्ड, अपना फोटो, पासपोर्ट साइज फोटो जो आपने फॉर्म भरते दौरान यूज किया था उस फोटो को ले जाइए। इसके अलावा भी कोई कंफ्यूजन है कि क्या-क्या चीजें हमें एग्जाम के लिए लेकर जानी है तो मुझे पूछ सकते हो, मैं जरूर सब स्टूडेंट्स का हमेशा की तरह रिप्लाई करूंगी एंड उस पर एक सेपरेट वीडियो भी लेकर आऊंगी। इसके अलावा यहाँ पर विषय कोड है, ये देखिए, अपना अपना सब्जेक्ट देखते रहिए, इंग्लिश हिंदी दोनों में नाम लिखा है, सब्जेक्ट कोड बस ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। बाकी examination के दौरान इन्विजिलेटर्स होते हैं, वो आप सबकी बहुत मदद करते हैं। अब बात करते हैं मेन मुद्दे की। सो यहाँ पे टोटल 36 पेपर होने वाले हैं, एक ही दिन में सारे सब्जेक्ट्स होते हैं। ओके, ऐसा नहीं है कि सब सब्जेक्ट के पेपर अलग-अलग दिन होंगे। एंड एडमिट कार्ड कब आएंगे, ये देखो प्रवेश पत्र कब आएंगे, ये आपके 18 अगस्त 2023 को आ जाएंगे। अभी आपको पता है 27 तारीख को एग्जाम है। बहुत बच्चे ये बोल रहे हैं कि हमें रिजर्वेशन करवाना है ट्रेन का, तो हमें नहीं पता कि सेंटर कहाँ आएगा। आप लोग परेशान मत होइए, 18 अगस्त इन्होंने बोल दिया है तो डेफिनेटली प्रवेश पत्र यानी कि एडमिट कार्ड आपको मिल जाएगा। बस हमारे चैनल पर बने रहिएगा, हम जल्दी से जल्दी आप तक सारी बातें, सारे नोटिस शेयर करने की कोशिश करते हैं। Okay, so I hope students ये वीडियो से आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं। इसके अलावा भी कोई प्रश्न आपके दिमाग में अभी रहता है जरूर मुझे कमेंट करके पूछिए। नेक्स्ट वीडियो में उन सभी क्वेश्चंस का रिप्लाई मैं जरूर करूंगी। So thank you so much and I wish you all the very best.